मैं बना रहे हूँ चिकन पकोड़ा जिसके लिए देखें एक पाव चिकन लेके बॉनलेस चिकन है इसरी पानी डाल के इसे बॉयल कर ले और फिर हाथों से या फिर ग्राइंड करके इसे तोड़ ले हाफ टेबल इस्पून जीरा ग्रम मसाला पंटेबल इस्पून लाल मिर्च कोड़र पंटेबल इस्पून लसन अधरक पेस्ट दो मेडियम साइज के प्याज इसे में स्लाइस में कट कर ली हूँ तीन मेडियम साइज के आलू इसे बॉयल कर ले एक प्याला बेसल धन्या पत्ति नमक टेश्ट इकोड़िंग एड़ कर लें वन टेबल इस्पून इसमें सेजवान चट्नी अगर आपके पास है तो ले नहीं तो आप इसके विगाएर भी बना सकते हैं अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको मिर्च आप अपने एकोडिंग कमया जादा कर सकते हैं आप इसमें हरी मिर्च भी एड़ कर सकते हैं देखे इसे अच्छे से मिक्स कर ली और इसमें पानी आपने बिलकुल नहीं डालना है इसे बेसन और सब को जो स्पाइसेज गये हैं उसी के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है इधर ओयल गरम हो रहा है देखिए ओयल गरम हो गया अब इसे अच्छे से इसे फ्राई कर लें देखिए यह चिकेन पकोड़ा बहुत टेश्टी बनता है वह आपने इसे निकाल लेना है अबस्टी बनता है